द्वनिर्वर्णा पदम् वाक्यमित्यास्वदचतुष्टयम् यस्याहा सुष्मादी भेदे वागदेविंतानू पास्महे मध्यप्रदेश भोज मुक्त विश्विद्याले का इलेक्ट्रानिक माध्यम निर्माण और शोद कींद्र EMPRC प्रस्तुत करता है समाजकारे विश्ञेपर आधारिद ध्वनि कारिक्रम, सामाजिक संगठन और सामोदाइक विकास। ये कारिक्रम MSW पाठिक्रम की दुतिय वर्ष्ट के विद्यारतियों के लिए दुतिय परश्ण पत्र समाजकारे की समीकित विद्यापर आधारिद है कारिक्रम के विशे विशे शग्य है डॉक्टर S.R. बिल्लोरे। इस कारिक्रम का धुनयांकन, संपाधन और प्रस्तुतिकरण किया है अमर बहदुर जादवने। तो लीजे सुनिए धुने कारिक्रम, सामाजिक संगठन और सामोदाइक विकास। सामोदाइक विकास तता संगठन पर चर्चा करने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा हमारी उस चर्चा का जिसमें हमने समदाइ शब्द का विवेचन करके उसको समझने का प्रयास किया था। जैसा कि हमने चर्चा की थी समदाइ अर्थात एक निश्चित भूभाग इसमें कुछ लोग निवास करते हैं और वो अपनी जीवन की को सामान्य आवशक्ताओं को परस पर शेर करते हैं बाटते हैं और जो सबसे जरूरी बात है कि उनमें एक भावना होती हम की भावना य है यह हमारा गाओ यह हमारा शहर है इसे आधार पर आईए चर्चा करते हैं सामदाइ विकास त्थ होता है समदाइक विकास और इस समदाए गाउं आलिवाची गाउं या शहर कुछ भी हो सकता है अर्थात समदाए का विकास करना एक लक्ष या उद्देश है और सामदाएक संगटन से तातपरे है किसी समदाए अर्थात उसके निवासियों को संगटित करना जो कि एक प्रक्रिया या विधी है इस गुरूप में अगर देखा जाए तो समदाएक विकास एक लक्ष है और समदाएक संगटन उस लक्ष की प्राप्ति के एक विधी दोनों में साध्य और साधन का या लक्ष और प्रक्रिया का रिष्टा है लेकिन प्रेशात्रों भारत में सामुदाई की विकास शब्द का एक विशिष्ट मतलब हो गया है हमारे यहां सामुदाई की विकास से तात पर मुख्यता उस महत्वा कांक्षी कारिकरम से है जो भार सरकार द्वारा देश के लगभग 5.5 लाग गाउं में विकास के लिए अक्टूबर 1992 प्रारंब किया गया था इसके अंतरगत पूरे देश को विकास खंडों में माट दिया गया प्रत्यक विकास खंड में औसतन सव गाउं होते हैं जिन में लगभग एक लाग के आवादी होती है प्रत्थम पंचवरशी योजना आवधी में प्रारंब किये गए इस विशाल कारिकरम के संचालन के लिए भारसरकार द्वारा सन 1956 में सामुदाई की विकास मंत्राले का विशेश रूप से गठन किया गया था यसे कारांतर में क्रशी योईं ग्राम विकास मंत्राले में परियूर्तित कर दिया गया उसके बाद सन 1979 में की गई नई व्यवस्था के मताबिक भारत सरकार द्वारा प्रवर्तित समस्त विकास कारक्रमों को ग्राम विकास मंत्रालाई के अधीन तता शेष कारक्रमों को राजी सरकारों के अधीन कर दिया गया तो इस प्रकार व्यवस्थाओं में परिवर्तन बदलते समय कानुसार किया जाता रहा अब आएए भारत के सामदाईक विकास कारक्रम के उद्देश्चों अधो साउरस्णा आर्थात इंफ्रास्ट्रक्चर कारपनाली तर्था गुंड दोशों की संक्षेप में चर्चा करे भारत सरकार के सामदाईक विकास कारक्रम को संचालित करने वाले मंत्राले द्वारा इस कारक्रम के आठ लक्ष बताएगे हैं जो इस प्रकार है लक्ष नंबर एक जो सबसे कठिन माना जाता है ग्रायमिन जनता के दर्ष्टे कोंड में परिवड़तन लाना लक्ष दूसरा गाउं में नेत्रत विकास अर्थात लीडर्शिप डेलपेंट और इसमें उद्देश ही है कि गाउं से ही लोग आगे आएं और उनमें नेत्रत गुणों का विकास हो प्रशिक्षन के द्वारा तीसरा लक्ष गाउं को आत्म निर्फर और प्रगतशील बनाना प्रगतशील से मतलब उनके सोच में प्रगतशीलता का समनवे करना ये उद्देश ये भी बहुत आसान काम नहीं है लक्ष क्रमांग चार गाउं के जनता की आर्थिक प्रगति के लिए क्रशी का आधुनी के करन करना और ग्राम उद्योगों और कुटी रुद्योगों का विकास माचवा लक्ष ग्रामीन महलाओं तथा परिवारों की उन्नति और इसमें खास तोर से प्रोड शिक्षा पर विशेश रूपते ध्यान देने की बात की सवी प्रकार की बच्चे उन बालकों का शारिर्ग और मानसिक विकास सात्मा लक्ष गाओं में पढाने वाले शक्षकों के हिटों के रक्षा और आठा उद्देश ग्रामीन स्वास्थ और बीमारियों की रोक थाम और ग्रामीन स्वास्थ के लिए आवास योजनाओं का निर्मान करना बीमारियों के रोक थाम के लिए प्रहतने करना कारेक्रम चलाना जागरती के जनजागरूपता के और उनके उपचारों के लिए अदो सरोचना का निर्मान करना तो ये आठ प्रमख उद्दिश निधारित किये गए भारत में सामधा की विकास के अब आईए एक निगाह डालें इन उद्दिशों की पूर्ती के लिए किस प्रकार का धाचा निर्मित किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर या किस प्रकार के अदो सरुचना का निर्मान किया गया ये अदो सरुचना का निर्मान पांच स्तरों पर किया गया केंद्र, राज, जिला, विकास खंड और ग्राम सबसे पहले आईए देखें कि केंद्र स्तर पर और जो सामदाई के व्कास योजना ये कारेक्त्रम चलाने के बाद थी उसके लिए क्या व्यवस्था? की गई इसके लिए जो कारेइताई किये गे मंतराले के अंतर designers की मैं पहले आपसे बता चुका हूँ मंतराले के निर्मान किया गया और इसके प्रमुकार इस प्रकार थे सबसे पहला काम नीती का निर्मान करना सामदाइक वकाज के नीती का निर्मान करना उसके साथ ही एक परामश जात्री समीति का भी गठन किया गया इसका काम था मंतराले को आवश्चक सुझाओ देना समय समय पर और इसको इतना महत्यपूर्ण माना गया कि प्रधार मंत्री इसके पदेन अधिक्ष होगे इसी के जिम्में एक काम और था योजना का निर्मान सामदाइक वुकास योजना का निर्मान और इसी के जिम्में ये काम था इस हेतु कारेक्रमों का निर्मान कारिक्रम की रचना, तो जैसा कि मैंने आपसे बताया, इस मंत्राले का नाम हुआ, ग्रामीन विकास मंत्राले, और इसके अंतरगत ये प्रमुकार्य निर्धारित किये गए, इस्तरक्रमांक दो, केंद्र से आई अब राजी के तरफ चलें, राजस्तर पर कारक्रमों के क्रियानवेन का जिम्मा, राजी सरकारों को दिया गया, उनको सौपा गया, और इस हेतु, प्रत्यक राज्य में, विकास समीति का निर्मान किया गया, राज्य के मुख्य मंत्री इसके पदेन अध्यक्ष तैय किये गए जैसा कि केंदर इस्तर पर प्रधान मंत्री पदेन अध्यक्ष थे वैसे राज्य स्तर पर मुख्य मंत्री और इसके जिम्में वही कार थे जो कि केंदर इस्तर पर मंत्राले के लिए तैय किये गए अर्थात राजी के लिए नीती का निर्मान करना, यहां भी एक परामच जाती समीती के घठन किया जाना था, जिसके सियम अद्यक्ष थे, अद्यक्ष होते हैं, राजिस्तर पर यूजना के निर्मान का दाईतु भी, और कारिक्यमों के निर्मान का दाईतु भी, राजिस्तर पर इसके जिम्मे किया गया और यहां पर यह भी उल्ले किया जाना आवशक है कि इस समिति के विकास समिति के सभी विभागों के मानि मंत्रिगण, पदेन सदिस होते हैं, तो यह दूसरी रचना राज अस्तर पर सामूदा विकास कार कर्म के तहत, तीसरा अस्तर जिला इस्तर पर एक समीति के निर्मान किया जाता है।। उसे कहते हैं जिलह नियोजन समीति। जिले के जो गलेक्टर है वह इसके पदे अध्यक्ष होते हैं। और जिला परिशद के जो निर्वाजी सद्स बैउ seismic य समित्र वही कारे कर पर करती है। सामध्य विकास कारक्रम के अंतरगत अब आईए चोथे स्थर पर चलें यह है विकास खंड इस्थर जैसा कि मैं आपको पूरू बता चुका हूँ हर विकास खंड के अंतरगत लगवग सौ गाउं होते हैं और एक लाग क्या अबादी मानी गई है यहाँ पर एक पंचाय समित पंच्य समित्य और इस समीति के उपर कायरक्रम के क्रियान वन के जिम्मधारी सव्प हि जाती है इस पंचाय sair समिति में एक तो निर्वाचित सरपंच होते हैं और इसके साथ में कौॉप्टॏज मेंबर्स महिलाओ को इसमें सरे से अन्यूक्त किया जाता है शिडूल कास्ट अनुसूची जाती अनुसूची जन जाती और अन्य पिशावर के लोगों को भी इसमें सामिल किया जाता है और इसके बाद खास तौर से ये जो इस्तर है विकासखंड का ये बताना आवश्चक है कि इसको सबसे अधिक महत्तु दिया गया है क्योंकि पूरु में आपको बताय जा चुका कि पूरे देश को विकासखंडों में बांट दिया गया और इसको विकासखंड के संचालन के जो समिती दी गई जो मशिन दी दी गई उसको देखना बहुत महत्वपूर्ण है, उसको जाना बहुत महत्वपूर्ण है विकास खंड इस्तर पर एक CEO के नियुक्ति की जाती है Chief Executive Officer मुख्य कारिपालक अधिकारी ये नेता होता है विकास खंड में सामधाइक विकास कारिक्रमों के संचालन का उनके क्रियानवेन का और जो नीती उपर से आई है उसको लोगों तक पहुंचाने का इसके अंतरगत इसके काम में मदद करने के लिए कुछ विस्तार अधिकारियों के नियुक्ति की जाती है और ये विस्तार अधिकारी निम्नकित क्षेत्रों के विशशग्य होते है पहला है क्रशी विस्तार अधिकारी, दूसरा है सहकारिता, तीसरा परशुपालन, चौथा पंचायत, ग्रामी नुद्योग, सामाजिक शिक्षा, महिला कल्यान और बाल कल्यान इतने अधिकारी, इस मुख्य कारपाले का अधिकारी को सयोग करते हैं, पूरे विकास खंड में अपने अपने क्षेत्रों में कार करने के लिए उधान के लिए जो क्रशी विस्तार अधिकारी होता है उसका काम ये है कि नई उन्तम जानकारी जो विश्वध्यालों में शहुद होती है जो शासन के तरफ जो जानकारी आती है उन्हें किसानों तक पहुंचाना उन्नत बीज खाद क्रशी अंतरों के बारे में जानकारी दे उसमें इस मशिन्री का और इन लोगों का विशेश रूपसी योगदान रहा है यह कहां तक था इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे लेकिन यह जो विकासखन इस्तर पर जो सहिंतर निर्मित किया गया जो अदो सहरुचना निर्मित की गई उसे बहुती महत्पूर्ण माना गय और इस अदो सहरुचना का जो आखरी इस्तर है वो है ग्राम इस्तर हम लोग केंदर से चले और केंदर से लेकर के राज, जिला, विकासखन इस तक आए और आखरी में ग्राम इस्तर पर देखें आईए इसके अदो सहरुचना क्या है ग्राम इस्तर पर सावदा विकास कारेक्रमों के क्रियानिवेन का पूरा जिम्मा ग्राम पंचायतों को सौपा गया है और ये ग्राम पंचायतें जैसा कि मैंने पूर में आपको बताया विकास खंड कारेक्रम कंतरिगत इनके यहां कारेक्रमों का क्रियानिवेन होता है कारक्षम जो माना गया है इसके क्या क्या है और इसके क्या क्या सीमय यह गंदोर्श का व्यविचन हम लोग करें सबसे पहले देखें कि इस कारक्रम की उपलब्धियां क्या है पहला इस बात का दावा किया जाता है कि आज देश में कृशिकषेतर में जो भी प्रगति हुई है और दो-दो बार हरी कृ्टियां इस देश में हुई है श् Between हुई है इसका बहुत बड़ा जो कहना चाहिए कि क्रेडित या श्रेभ इस कार्यक्रम को दिया जाना इसी के अंतरगत उन्यत बीज खाद इनके जानकारी दी गई करशकों को सिंचाई के साधन उप्रब्द करवाए गए खेती के आधुनिक उपकरण तक लोगों के जानकारी पहुंचाई गई लोगों को जानकारी पहुंचाई के उनकी पश्वों के नस्ल में सुधार इस तरह के कारेक्टरम चलाए गए और आज भी चल रहें तो खेती बागवानी और पशुधन इन तीनों क्षेत्रों में इसका योगदान विशेश रूप से महत्यपून माना जाता है दूसरा है यातायत में सुधार सडकों का नई-नी सडकों का निर्मान सुधार पुलों मंतर सडक निर्मान यूजना चल रही है उससे भी काफी उपलब्दियों का दावा किया जा रहा है तीसीर उपलब्दी हुई स्वास्त के खेत्र में और देश में प्रात्मिक स्वास्त केंद्रों प्रामरी हेल्स सेंटर का नेटवर्क इस्तापित किया गया है इस पकार के दावा है और ग्रामिन स्वास्त और साब सफाई के विशेश कारिक्रम चलाए गए हैं और इन ख्षेतरों में भी काफी इस्तर मूचा उठा है चौथा शिक्षा का प्रचार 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 इस कारिक्रम के माध्यम से आप तो जानते ही हैं कि हमारे समधान में मुख्य रूप से जो प्राइमरी एजुकेशन है फ्रियन प्राइमरी एजुकेशन कमपल सरी उसके क्रियानवन के लिए इस कारिक्रम में भी काफी सुध किये गए और इस बात का प्रयाज किया गया कि कम सकम प्रात्मिक स्थर तक बालकों को अपने गाउं से ज्यादा दूर न जाना पड़े उसके बाद में रोजगार के क्षेत्र में काफी प्रगती हुई ऐसा दावा इसी उजना के तेवारा किया गया है खास करके कुटीर उद्योग ग्रामोद द्योग उधान के लिए जैसे हाथ करगा है या छोटी छोटी उद्योग हैं उनके लिए रिंड उपलब्द करवाना उनके मार्केटिंग की ववस्था करना कारिगरों और जो बुनकर लोग हैं उनके साहकारी समयतों के स्थापना करन इस प्रकार के योजनाएं चलाई गई हैं और इनसे भी कारीगरों को मजदूरों को काफी लाब हुआ है इस बात का दावा किया जाता है आवास योजना के तहट सरसुलब मकान कम लागत वाले मकान के निर्मान को प्रोसाहन देना उसके लिए शास के रिन उपलब्द करवान इस प्रकार के कारीटरम चलाय जा रहे हैं और चलाय गए मनोरंजन के खेतर में सावदाइक मनोरंजन के इंदुरों के स्थापने की गई है जहां पर टीवी उपलब्द है ग्रामिन मेलों का आवजन किया जाता है इसमें शास के उजनाओं का परचारपसार भी होता है और के खेतर में खास करके पोशन के खेतर में महलाओं और बच्चों के लिए जो आंगनवाडी और बालवाडी कारेक्रम चल रहे हैं इनसे भी इन वर्गों को काफी लाब बिला है तो ये दावे इस योजना के क्रियानवेन के आधार पर किये जाते हैं और आएए देखें कि जो हम लोग अपने MSW में सामुदाइक संगठन की बातें करते हैं सामुदाइक संगठन हमारे एक विदी है और प्रारमी में आप से कहा था कि सामदाइक विकास एक लक्ष है और सामदाइक संगठन उस लक्ष की प्राप्ति की एक विधी है अब हम यह देखें कि हमारी इस दृष्टिकोंड से सामदाइक संगठन की विधी के दृष्टिकोंड से इस सामुदाइक विकास योजना के क्या-क्या गुर्दोश हैं, किस प्रकार साम उसके समिक्षा कर सकते हैं सबसे पहला लक्ष और इससे पहले कि मैं इन दोनों के तुलना करूं, मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहूंगा सामुदाइक संगठन प्रक्रिया की परिभाशा के बारे में इसके चर्चा हम पहले कर चुके हैं आई एक बार फिर से उसको देखें, रास महोदे ने सामुदाइक संगठन प्रक्रिया की जो परिभाशा की है उनके अनुसार साहँदाइक संगठन एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक समुदाइ अपने आउशकताओं या उद्देशों के पहचान करता है। और यह सब करते हुए समुदाय में सहयोग मूलक मनोवरत्यों और व्यवहार का विस्तार एम विकास करता है तो अंतियम लक्षिस परभाशा का अनुसार क्या है? समुदाय में अर्थात लोगों में परसपर सहयोग को विक्सित करना एक दूसरे के मदद करें, मिलदूल करके काम करें और आपस में सत्भावनाओ का परचार परसार हो इस समुदाय क संगठन की प्रक्रिया के परिप्रेक्ष में अब आईए हम करें समीक्षा भारत में चल रहे है समुदाय क्विकास कारिक्रम की जिसके बारे में संक्षिप जानकरी अभी मैंने आपको दी सबसे पहले लक्ष हमारे जो सामदाई की विकाज कारेक्टरम चल रहा है राजी के द्वारा उसका लक्ष जो आम तोर पर दिखाई देता है उस सत्भावना या टीम भावने आत्म दिर भरता नहीं बलके बहुती भी काज दिखाई देता है एतने पुल बनाना, एतने सब्के बनाना, पराश्मिक स्वास केंदरों का विस्तार शिक्षा का परचार परसार, महला कल्यान, बाल कल्यान इत्यादी तो आम तोर पर ये ग्रामिनों की एक भावना बन गई है कि ये जो कारक्रम है ये हमारा कारक्रम नहीं है ये सरकार का कारक्रम और जो भी शास की सेवक हमारे बीच में आते हैं ये तो उनके नौकरी ये तो उनको करना ही है तो इस प्रकार से एक दूरी बन गई है सेवार्चियों में और जो सेवा की भावना से जिन में लोग ख्षेत हमारे सामुदाइक संगेटन कायरक्रम में ये माना जाता है कि जो भी कायरक्रम करें वो इस्थानी लोगों के आवशक्ता के आधार पर ही होना चाहिए अगर आपकी बीमारी है टाइफॉइड और डॉक्टर शहर से आकर के तैय करके आता कि मुझे तो मलेरिया का ही लाज करन कि कि ये इसके कायरक्रम ऊपर से बन करके आते हैं नीचे से इनका उद्भाव नहीं होता है अर्थात जन साधान के आवसक्ताओं के अनुसार कायरक्रम को अंधरमान नहीं होता है तो जब आवसक्ताओं के पता ही नहीं है उनके पता करने के कोशिश में नहीं होती है तो ज सामधाइक संगठन कारिक्रम में हमारी प्रक्रिया में साधनों को जनता के द्वारा ही जुटाये जाता है बहले उस अंतरगत हो साधन या कहीं बाहर से लाए जाए लेकिन इसके लिए जनता को युप प्रयास करना पड़ता है तक भी जनता उनके व्योसेतुप्योग में इसले कदम पर हो जाती है और शासन और उसके सेव की सामने आ जाते हैं। उनको आगे लाने की प्रयास करना यह दूसरी बात तो नेत्र तो प्रशिक्षन तो हो रहा है लेकि नेत्र तो प्रोस्थाहन नहीं हो पा रहा है तो शास्की उजनावक ट्रियानवैन में इस्थाणी नेत्रत योगदान बढ़ाना होगा तबी इस खारिकेम के सार्थक्ता सा जनता की भागेदारी उसमें बहुत कम होती है, तो ये भी आवशक है कि जनता की आवाज बरोबर सुनी जाए और तदनुसार, आवशत्ता अनुसार कारिक्रम में परिवर्तन किया जाए, तो ये इसका एक बड़ा कहना जाए कमी है, सामुदाइक वुकास के ट्रेनिंग किस प्रकार की हो, इस पर भी अभी कोई बहुत जादा इस पश्टता सामने नहीं आई, लोगों कि इस प्रकार से ट्रेन करना, होना ही चाहिए था, कि सामुदाइक वुकास का कारिक्रम, जनता का कारिक्रम होता, जनता के लिए होता, और जनता के द्वारा होता, इस रूप में जब इकारकरम सामने आएगा तब ही इसके सारतक्ता दिखाई देगी तो अभी तो ऐसा लगता है कि सामदा इवकास कारकरम के कारण हो लोगों में परावलम्मन की भावना ज्यादा विक्सित हुई है जो कुछ करना सरकार को ही करना है सरकार का दाई तो है शार्ज की नौकरो रहा है और आम तोर पर सामदा इवकास कारकरम को जो वास्तों में जनता के विकास के लिए है एक सरकारी कारकरम के रूप में देखा जाता है तो आईए अब हैं विचार करें कि सामदा इक विकास कारकरम को सामदा इक संगठन का कारकरम कैसे बनाएं इसके लिए सबसे बड़ी आवशक्ता तो ये है कि जो भी कारिक्रम तयार हूं उसमें जन्ता के आवशक्ताओं का ध्यान रखा जाए उन आवशक्ताओं के प्राज्मिक्ताएं तैक की जाएं और उसके हिसाब जाही कारिक्रमों का निर्मान हो दूसरी बात नेतरत प्रशक्षन का कारिक्रम तो निश्यत रूप से होना ही चाहिए लेकिन नेता तयार होने के बाद में उनका उप्योग इस कारिक्रम के क्रियानवन के लिए कैसे किया जाए इसके उपर विशेश ध्यान दिया जाना चाहिए और तीसरी बात आवशक्ताओं का पता लगाने से लेकर के उनकी पूरती के लिए क्रियानवेन के उपआय, उनकी भागीदारी से लेकर के पूरे कारिकृम के मुल्याकन तक प्रते के सतर पर जन्ट प्रतिनियों की भागीदारी अत्यनता आवशक्ष एंट देश में चल रहे सामदा एक वकास कारक्रम को हम जनता का कारक्रम जनता के लिए और जनता के द्वारा कारक्रम कह सकते अभी आप सुन रहे थे समाचकारी विश्यपर आधारित ध्वनी कारिक्रम सामाजिक संगठन और सामोदाइक विकास कारिक्रम के विशेविशेशग्य और वारताकार थे डॉक्टर S.R. बिल्लोरे उद्गोशिका थी अनुराधा गोस्वामी इस कारिक्रम का ध्वनी मुद्रन संपादन और प्रस्तुती करण किया अमर बहादुर यादवनी ये कारिक्रम मध्यप्रदेश भोज मुक्त विश्विद्याले की इलेक्ट्रानिक माध्यम निर्मान और शोद केंद्र EMPRC द्वारा निर्मित किया गया अमर बहाद किया लगए ये कारिक्रम मुक्त विश्विद्याले की